हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आप सबका स्वागत है इस क्लास में जिसमें आपको पढ़ा रहे हैं क्लास 4 का मैथमेटिक्स, जिसमें आज पढ़ाने वाले हैं टेस्ट पेपर 4। इसका टेस्ट पेपर 4 है, अर्थात how much have you learn, कितना सीखा 4। इससे पहले सभी क्लासेस हमने या जो भी टॉपिक इसमें आने वाले थे सब डिटेल में आपको समझाए हैं, वो आपने समझे होंगे। और कोई अगर उसके पीछे क्लास चाहिए तो वो आपको इस क्लास के वीडियो में उसकी हम लिंक डाल देंगे, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। तो इसमें पहला सवाल हमारा ये है कि ये लेस देन ग्रेटर देन, ये छोटा बड़ा का इसमें साइन भरना है। तो छोटा बड़ा का साइन भरने के लिए आपको सबसे पहले क्या होता है, इन संख्याओं को देखना होता है। अगर इनके सबके डिजिट इक्वल हैं तो एक एक डिजिट की कंपेयरिंग करते हैं। जैसे 1 2 3 4, 1 2 3 4, चार चार डिजिट है तो आप एक एक डिजिट की कंपेयरिंग करेंगे। तो देखिएगा पहले भी 10 है, शुरू में भी 10, इसमें भी 10 है, तो अभी नहीं बता सकते, लेकिन यहाँ पर 8 है और यहाँ 9 है, तो इसका मतलब जिधर 9 है वो नंबर ग्रेटर हो गया, तो इसमें हमारा साइन आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा। इन द सेम में आप इसमें देखिएगा 4 अंक है, यहाँ भी 4 है, तो एक एक की कंपेयरिंग करते हैं, यहाँ 2 है, यहाँ भी 2 है, लेकिन इसमें 3 है दूसरे नंबर पर और यहाँ पर दूसरे नंबर में 2 है, तो जिधर 3 है वो नंबर हमारा बड़ा हो गया, तो आप इस प्रकार से इसमें साइन कर देंगे। और ये फ्रैक्शन गिवन है, फ्रैक्शन में हम छोटी बड़ी फ्रैक्शन तभी बता सकते हैं जब उनके डिनोमिनेटर वाला नंबर जो है वो इक्वल हो, तो डायरेक्ट हम न्यूमरेटर वाले अंक को देख के बता सकते हैं कौन छोटा है कौन बड़ा। लेकिन इसमें देखिएगा 3 फ्रैक्शन दी गई हैं, तीनों में किसी के भी डिनोमिनेटर समान नहीं है, इक्वल नहीं है, तो हमें करना क्या पड़ता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर करेंगे। 5 का मल्टीप्लाई 2 में जब करेंगे तो यहाँ पर हो जाएंगे जाके 10, और 7 का मल्टीप्लाई जब 4 में करेंगे तो यहाँ हो जाएगा 28। अब आप देख सकते हैं जिधर, अब इससे कोई मतलब नहीं, 28 इधर है और 10 इधर, इसका मतलब 28 is greater than 10, 28 10 से बड़े होते हैं, इसका मतलब है 4/5 फ्रैक्शन 2/7 से बड़ी है, तो इसमें साइन इस प्रकार से आप फिलअप कर देंगे। ठीक, आसान है भरना। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देखिए थ्री की मल्टी, थ्री का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे तो हमारा यहाँ पर 3 ही आएगा, और जब 2 का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे तो 2 बन जाए 2, यहाँ पर हमारा 2 ही आएगा। अब आप देखिएगा 3 बड़े या 2, सीधी सी बात है 3 नंबर ज़्यादा होता है 2 से, तो फ्रैक्शन हो गई 1/2, 1/3 से एक बड़ी फ्रैक्शन हो गई। इसी प्रकार से इसमें आ जाएगा, यहाँ भी डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो डिनोमिनेटर सेम करने की ज़रूरत नहीं है हमें, हम सीधा सीधा क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये डिनोमिनेटर सेम ही एक तरीके से हो रहा है। 8 का मल्टीप्लाई या 4 हम करेंगे तो 8 4 या 32 और 5 3 या 15। अब आप देखिएगा 32 is greater than 15, तो 4/5 3/8 से फ्रैक्शन ग्रेटर यानी बड़ी है। इस प्रकार से साइन भरे जाता है। दूसरा क्वेश्चन हमको क्या गिवन है कि एक फ्रैक्शन गिवन दी गई है 5/8, 3/8, 7/8, 3/4, 1/2। इनको हमें आरोही और अवरोही क्रम में अरेंज करना है। ये फ्रैक्शन हमें आरोही अवरोही क्रम में अरेंज करना है, लेकिन आप इनमें देखिएगा यहाँ पर 4 है, यहाँ 2 है और यहाँ 8 और 8 है, तो सीधी सी बात है हमें यहाँ भी जब तक 8 नहीं बना पाएंगे तब तक इनको घटते या बढ़ते क्रम में हम अरेंज नहीं कर सकते। तो देखिएगा 4 को अगर 8 करना चाहते हैं तो इसमें मल्टीप्लाई कर दें 2 का, और यहाँ टू की जगह एट करना चाहते हैं तो वहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिएगा 4 का। तो जो नई फ्रैक्शंस हमारी बनेंगी ये तो सेम रहेंगी, लेकिन इनमें चेंज आ जाएगा कुछ, जैसे five upon eight as it रहेगी, थ्री अपॉन एट भी एज इट रहेगी और सेवन अपॉन एट भी एज इट रहेगी, लेकिन ये हो जाएगा हमारा सिक्स अपॉन एट और यहाँ भी हो जाएगा फोर अपॉन एट। अब आप देखिएगा सभी फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर सेम हो गए। तो जब डिनोमिनेटर सेम हो गए तो आरोही क्रम का मतलब होता है असेंडिंग ऑर्डर, यानी बढ़ते क्रम में। तो देखिएगा हम लिखेंगे पहले, तो आरोही क्रम में हम देखेंगे इसमें सबसे छोटा नंबर जो भी हो, अब ये एट से कोई मतलब नहीं है, जो थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन इस क्रम में हमें लिखना है। तो पहले आ जाएगा थ्री अपॉन एट का नंबर, फिर इससे बड़ा है हमारा फोर अपॉन एट। आप ये साइन भी लगा सकते हो, नहीं तो कॉमा का यूज कर सकते हो। मतलब थ्री अपॉन एट से जो बड़ी फ्रैक्शन है वो फोर अपॉन एट है, फोर अपॉन एट से बड़ी फ्रैक्शन जो है हमारी फाइव अपॉन एट होगी, और फाइव अपॉन एट से फ्रैक्शन हमारी सिक्स अपॉन एट होगी, और सिक्स अपॉन एट से सेवन अपॉन एट। तो ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो गए। इसी प्रकार से आप इनको एक बार रिवर्स कर देंगे, यानी यहाँ से लिखना शुरू कर दें तो ये आपकी अवरोही क्रम में मानी जाएंगी, यानी घटते क्रम में, डिसेंडिंग ऑर्डर। तो अवरोही क्रम के लिए हमें अब कुछ नहीं करना, केवल यहाँ पर जाइएगा, यहाँ से पहले लिखना स्टार्ट करेंगे। तो ये हो जाएगा सेवन अपॉन एट, साइन वही रहेगा। देखिएगा ये, ये एरो है, पॉइंट हमारा सिक्स अपॉन एट की तरफ है, तो पॉइंट जो इसका ये पॉइंट जो एरो है, निशान नोक है जो तीर की, वो अभी भी उधर ही रहेगी। Six upon eight, five upon eight, four upon eight और थ्री अपॉन एट। तो इस प्रकार से इस फ्रैक्शंस को हम असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। क्वेश्चन थर्ड है, खाली जगह भरनी, यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है ये, तो इन्हें भी भरना बहुत ही आसान होता है। जैसे आप देखिएगा ये थ्री अपॉन सेवन है और यहाँ पर ट्वेंटी वन आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि सेवन में किसका मल्टीप्लाई किया होगा कि ट्वेंटी वन आया होगा, तो आप क्या करेंगे सेवन की टेबल ट्वेंटी वन में पढ़िएगा, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन। इसका मतलब है कि इस फ्रैक्शन में थ्री का मल्टीप्लाई किया होगा, तो यहाँ थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। आप यहाँ भी थ्री का मल्टीप्लाई कर दो, ये नाइन हो गया। इन द सेम वे जो नंबर है देखो ये नाइन फोर जा, वो सॉरी नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव होते, इसका मतलब इसमें हमने फाइव का मल्टीप्लाई किया होगा, तो एट फाइव जा ये फोर्टी हो जाए। फाइव की टेबल पड़ी है फिफ्टीन में, फाइव थ्री या फिफ्टीन, इसका मतलब इसमें थ्री का मल्टीप्लाई किया होगा तब तो हमारा फिफ्टीन आया, तो थ्री का मल्टीप्लाई आप यहाँ भी कर दीजिएगा, एट थ्री या twenty four. In the same way seventeen की टेबल पढ़ेंगे आप, सेवनटीन थ्री या फिफ्टी वन होते हैं, तो इसका मतलब इसमें थ्री का मल्टीप्लाई किया होगा, तो आप थ्री का मल्टीप्लाई यहाँ भी कर दीजिएगा, तो एट थ्री या ट्वेंटी फोर। तो इस प्रकार से इनको फिलअप किया जा सकता था। आप इनको नोट कर लीजिएगा और देखिएगा उसके आगे के क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन 4 है जिसमें हमसे कहा गया है सरल करिएगा, यानी सिंप्लीफाई आपको करना है। तो ये फ्रैक्शन गिवन है दो, यहाँ एडिशन करना है, बाद में सब्ट्रैक्शन करना है, यहाँ भी एडिशन करना है, उसके बाद सब्ट्रैक्शन करना है, और ये के जी के जी इनका एडिशन करना है और ये सरल करना है, आपको बताते हैं हम। तो देखिएगा ये फ्रैक्शन हमको सॉल्व करनी है, सीधी सी बात है। आप ये देखिएगा डिनोमिनेटर सबके इक्वल है तो कुछ नहीं करना, न्यूमरेटर वाले पार्ट का एडिशन करना है और जो सब्ट्रैक्शन वाला नंबर उसे सब्ट्रैक्ट कर देना है। इन द सेम वे दोनों ही फ्रैक्शन एक जैसी हैं। देखिएगा कैसे करते हैं। तो हमें करना क्या है कि सबका डिनोमिनेटर सेम है तो हमने यहाँ पर टू लिख लिया, ये वन है और यहाँ प्लस फोर है और ये माइनस थ्री है। इसका मतलब ये है कि four plus one five minus three upon two that is two upon two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा वन। ये जो फ्रैक्शन कंप्लीटली गिवन थी हमें वन के इक्वल गिवन है। एक बार फिर समझिएगा, फोर और वन का एडिशन होगा तो ये फाइव हो जाएंगे, थ्री सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करेंगे फाइव से तो बचेगा टू अपॉन, अपॉन में तो टू है ही, टू से टू कैंसिल हो जाएंगे, वन आ जाएगा। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देखिएगा five plus one minus two upon seven, और फाइव प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवन, वो six, six minus two upon, अब सिक्स में से आप दो कम करेंगे तो बच जाएंगे हमारे पास वापस फोर अपॉन सेवन। ये कोई नंबर आपस में एक दूसरे से कटिंग नहीं हो रही तो फोर अपॉन सेवन ही रहने देंगे। यहाँ वन पॉइंट फाइव सिक्स थ्री को पॉइंट नाइन जीरो वन में एडिशन करना है, तो यहाँ भी पॉइंट के बाद देखिएगा थ्री डिजिट हैं और यहाँ भी पॉइंट के बाद थ्री डिजिट हैं, तो आप इन्हें आसानी से एडिशन इनका कर सकते हैं। तो वन का एडिशन होगा, थ्री का एडिशन होगा, वन के साथ ही हो जाएगा हमारा फोर, और सिक्स का एडिशन होगा जीरो के साथ ही हो जाएगा हमारा सिक्स, और नाइन का एडिशन होगा फाइव के साथ ही हो जाएगा फोर्टीन। अब पॉइंट लग जाएगा, लेकिन कैरी वन लगी है तो वो कैरी वन वन के साथ ऐड होगी, आकर ये हो जाएंगे टू के जी। ये आपको अगर इस प्रकार से कम समझ में आया हो तो आप इनको ऐसे लिख सकते हैं one point five six three zero point nine zero one. अब आप इनका एडिशन ऐसे कर सकते हैं। तो देखिएगा ये फोर हो रहा है, ये सिक्स हो रहा है, नाइन फोर जा नाइन और फाइव फिफ्टीन फोर्टीन कैरी वन, और ये वन वन टू। आप जैसे चाहो वैसे एडिशन कर सकते हो। अब देखिएगा ये जो ये सिंप्लीफिकेशन है, इस प्रकार के दो क्वेश्चन है, तो इन्हें करने के लिए आपको क्या बोर्ड मास का नियम पता हो। बोर्ड मास का नियम ये होता है B O D A M A S. B B O से मतलब होता है ब्रैकेट ऑफ, यानी ब्रैकेट हटाइएगा तो ब्रैकेट तो है नहीं। फिर डी से मतलब होता है डिवीजन, एम से मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, ए से मतलब होता है एडिशन, एस से मतलब होता है सब्ट्रैक्शन। इस क्रम में चलेंगे आप तभी आप इस प्रकार के क्वेश्चंस को कर पाएंगे। यानी हमको पहले करना है डिवीजन फिर मल्टीप्लिकेशन। डिवीजन देखिए कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर डिवीजन हो रहा है, यानी ट्वेल्व की टेबल पढ़ेंगे आप एट्टी फोर में, ट्वेल्व सेवन या एट्टी फोर, तो ये इतना नंबर पूरा सेवन के इक्वल है। Multiply by three minus six plus टू। अब करेंगे हम मल्टीप्लाई, तो देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा तो ये हो जाएगा जाके सेवन थ्री या twenty one minus six plus two. अब हमने कहा एडिशन करिएगा तो ट्वेंटी वन में टू का जब एडिशन करेंगे तो ये हो जाएगा जाके ट्वेंटी थ्री माइनस सिक्स करेंगे तो ये हो जाएगा eighteen, seventeen. Twenty three minus six करेंगे तो ये सेवनटीन आ जाएगा। ये इसका जवाब। इन द सेम वे आप यहाँ पे देखिएगा, इसमें जहाँ पर भी डिवीजन है तो पहले डिवीजन सॉल्व करना है, ये डिवीजन दिया गया तो सिक्स की टेबल आपको पढ़नी है एटीन, कहने का मतलब ये कि सिक्स का भाग अठारह में लग रहा है, तो ये हो जाएगा जाके नाइन इंटू ट्वेल्व और ये हो जाएगा जाके थ्री माइनस सिक्सटीन। ठीक, आप देखिएगा मल्टीप्लाई कहाँ पर हो रहा है। अब ऐसा नहीं करेंगे आप ट्वेल्व प्लस थ्री कर दें फिफ्टीन कर दें तो नहीं जवाब निकलेगा इसका। अब करेंगे मल्टीप्लाई, ट्वेल्व नाइन या one zero eight plus three minus sixteen. अब आप एडिशन कर दीजिएगा, इनका इनका एडिशन करेंगे तो ये हो जाएगा one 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 hundred eleven और माइनस सिक्सटीन। ठीक है, तो इलेवन तो इससे पूरे खर्च हो जाएंगे, उसके बाद पाँच और खर्च करने पड़ेंगे तो आपके बचेंगे जाके नाइन्टी फाइव, यानी वन हंड्रेड इलेवन से आप सिक्सटीन को जब खर्च करेंगे तो नाइन्टी फाइव हमारे पास बच। यहाँ पर देखिएगा इनका एडिशन करना है तो एक तरीके से ऐसे लिख लीजिएगा, ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स लीटर है और वो हमारे पास टेन पॉइंट फाइव फोर थ्री। अब ये एडिशन करना है हमें, तो आप डायरेक्ट एडिशन कर सकते हैं, लेकिन आप सोच रहे होंगे ये फोर के साथ किसका एडिशन करें, थ्री के साथ किसका एडिशन करें, तो ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, पॉइंट के बाद अपनी तरफ से जीरो बढ़ा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आप देखिएगा थ्री का एडिशन जीरो के साथ, फोर का एडिशन जीरो के साथ, फाइव का एडिशन सिक्स के साथ, इलेवन कैरी वन, तो ये फाइव वन सिक्स हो जाएंगे और ये टू लीटर। इस प्रकार से इनका एडिशन कर सकते हैं। क्वेश्चन फाइव है कि आपको फ्रैक्शन गिवन है, इनको हमें भिन्न रूप में लिखना है, इन द फॉर्म, वो डेसिमल फ्रैक्शन गिवन है, दशमलव संख्याएं गिवन है और हमें भिन्न रूप में लिखना है। तो बहुत ही सिंपल है, आप लिखेंगे पहले सेवन अपॉन वन लगाएंगे, इतना करना ही करना है। अब ये देखेंगे कि यहाँ डिजिट के, ये पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे, यानी कितने अंक थे, टोटल टू डिजिट हैं, यानी एक और दो, तो यहाँ पर आप दो जीरो बढ़ा देंगे, भिन्न रूप में लिखिए। इसी प्रकार से यहाँ पर आप थर्टी नाइन पहले लिखें, अपॉन वन लिखें। आप देखें नाइन के इधर पॉइंट के बाद कितने डिजिट और थे, सिंगल वन, तो एक जीरो बढ़ाएंगे, आपका भिन्न रूप में लिख गया। इसी प्रकार से आप इसमें देखिएगा एट अपॉन वन, इतना पहले लिखेंगे, फिर आप देखिएगा पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, तीन डिजिट हैं, तो आप यहाँ पर तीन जीरो बढ़ाएंगे, भिन्न रूप में लिख गया। आप चाहो तो इसकी कटिंग हो रही है, कटिंग भी कर सकते हैं। और इस टेस्ट पेपर, टेस्ट पेपर 7 का लास्ट क्वेश्चन ये है कि पॉइंट नाइन और पॉइंट जीरो नाइन क्या बराबर है और नहीं है तो क्यों नहीं है, ये बताना पड़ेगा आपको। अब आप ऐसे समझिएगा, ये हमारा लिखा है पॉइंट नाइन और ये खा लीजिएगा, अगर बराबर है तो बराबर का साइन भर देंगे, नहीं है तो नहीं है। अभी हम आपसे ये कहें कि 90 पैसे कैसे लिखेंगे और 9 पैसे कैसे लिखेंगे, तो 90 पैसे लिखने के लिए अभी हम कैसे लिखना चाहते हैं, यहाँ लिखा जीरो पॉइंट नाइन रुपये, तो ये 90 पैसे ही तो होंगे। ये आपसे ये कहा जाए कि भाई दस रुपये नब्बे पैसे लिखिएगा, तो दस रुपये नब्बे पैसे ऐसे ही तो लिखोगे। और फिर हम आप कहें दस रुपये नौ पैसे लिखिएगा, पॉइंट का हमने पिछले यूज करना सिखाया है पिछली क्लास में, तो दस रुपये नौ पैसे लिखने के लिए 9 ऐसे लिखे जाएंगे। तो अगर ये दशमलव के बाद की संख्याएं तो हमारे पास दी गई है यहाँ पर, अगर ये बराबर होती तो दस रुपये नब्बे पैसे, दस रुपये नौ पैसे एक जैसे कैसे हो, अलग अलग कैसे हो जाते। देखो अलग अलग है, यहाँ पर नाइन जीरो, यहाँ जीरो नाइन है। इसका मतलब है कि ये जो संख्या हमें गिवन है वो बराबर नहीं है। ये संख्या point nine is greater than point zero nine. एक तरीके से अगर हम इनके आगे रुपये लिख दें तो ये 90 पैसे पड़े जाएंगे और ये 9 पैसे पड़े जाएंगे, तो बराबर नहीं है, ये बड़ी संख्या है। तो हमसे पूछा गया क्या बराबर है, तो अब आंसर में इसके लिख देंगे नो, बराबर नहीं है। तो ये पेपर जो टेस्ट पेपर 4 था, कितना सीखा, 4 क्लास 4 के गणित का हमने कंप्लीटली आपको समझा दिया। आशा करता हूँ आपने समझ पाया होगा। इस क्लास में इतना ही। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।